हलो दोस्तों, कैसे आप सब उमीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और चलिए, मने जो EBS का जो क्लास लिये थे, मैत का जो क्लास लिये थे ना तो हम उनका YouTube में प्लेलिस्ट बना दिये कि EBS का जितना भी क्लास है, प्लेलिस्ट बना हुखת, CTEK के नाम से वहाँ EBS का जितना भी class is आपको मिन जआगा math का जितना भी class is math यह वला में click किजेगा playlist में तो वहाँ से मिल जाएगा मतलब आपको खोजना नहीं पड़ेगा किzy मेंत का कौन वला वेडियो है यह मैंत का कौन विला वेडियो आपको नहीं किलिग किजे जे एससी हो ठीक है किसी भी एक्जाम के लिए एक टेट एक कॉस्चन पुछता यह हम कॉस्चन करवाने वाले हैं तो परेक्ता का मतलब क्या हुआ समभावना कि आज बसा होगी ठीक है आज बसा होगी तो क्या आपको लग रहा है कि स्योर बर्सा हो जाएगी हम लोग तो संभावना बना रहे है कि है कि नहीं कर रहे है कि बरसा हो सकती है ठीक आज बरसा हो सकती है लेकिन गैरंटी नहीं है बरसा हो भी सकती है नहीं भी हो सकती आसमान में रिमिल दिखाई देगा आपको या बादल दिखाई देगा क्या बोलिएगा कि पानी हो सकता है आज बारिस हो सकती है लेकिन नहीं भी हो सकता है ना बोलेगा कि राम आएगा तो क्या करक्ति प्रेसर देखेंक बोल रहा है कि लुदी ना ंफम्म के देखिए तो चलिए आज के बाद आप नहीं छोड़िएगा तो ठीक है इसमें की स्थोर का कॉस्टेंद रहेगा तीन टाइप से कॉस्टेंद इसमें पूछेगा एको कोएंद से पूछेगा है ना पैसा से पूछेगा कि चीट पॉट करेंगे ठीक दूसरा नामबर में पूछेगा क् भूँ खुब खेलते हैं है किनी आप तीसरा नामबर में पूछेगा गैंद से तीन टाइपसले कोहें किस्टा को थो जाुछेगा तो बोलेगा चीप में पूछेगा आपको तो मालूम नहीं रहता था कि head आएगा ना tail आएगा लेकिन हम लोग क्या करते थे जामते थे कि एक बार उच्छा लेंगे तो head भी हो सकता है tail भी हो सकता है लेकिन guarantee नहीं था तो हम लोग ऐसे ही बोल देते थे कि head नहीं भी आया तो कोई दिकत नहीं यह जिदि tail आया तो वो जित गया हेड आया तो हम जित गया इस तरह होता था तो क्या कोयन को जब एक बार उच्छा लिएगा तो probability क्या है मनें total outcomes क्या है घटित संख्या जो घटित होगा घटित होगा ठीक है क्या घटना क्या घटित हो रही है एक बार कोयल को उचा लिएगा तो हो सकता है क्या है एक है है एक फोग हेड आ जाए या एक फोग आजाए यहीं तो नहीं असकता है एक बार जब को उच्छा लिएगा जब एक बार तो हेड और टेल आने का जो probability है संभावना है वो दो ही हो सकता है या तो हेड हो सकता है या तो टेल हो सकता है दोनों एक सब नहीं हो सकता है लेकिन सोले फिलिम में क्या होता था टॉस करता था ना तो हेड बोलता था कि जीतें परियक्ता क्या लाने का है आने का तो कूछ नहीं टोटल कितना घटित हुआ दो ही ठो घटिस हो सकता या head या tail तो total को नीचे लिख देते हैं और head कितना बार एक बार टॉस कीजिएगा तो एखी को head आएगा या एखी को tail आएगा तो क्या बोला है head आने का संभावना तो head आने का संभावना क्या है एखी ठोना है तो एक बटा दू हो गया इसी question में बोल देता कि tail आने का संभावना बताइए tail आने की पर्यक्ता तो क्या आ जाता one और नीचे total one by two एक हीटो tail हो सकता है दो गों तो नहीं हो सकता है ठीक है इसमें यहीं हो सकता है कि एक बार हो सकता है कि हेड़ाः लेकिन गहटी उनेवाला घटना कितना है दो में से एक वो सकता है नीचे भी कितना दो गो में serow two हमेसा नीचे रखते ठीक है इसको मिटना देते हैंश वारेक्ता हम लोग पढ़ते है तो परियक्ता कभी माइनस में नहीं होता है, परियक्ता कभी नेगेटिव में नहीं होता है, परियक्ता कभी रिनातमक नहीं हो सकता है, यदि आपको बोल दे कि किसी भी चीज़ का परियक्ता माइनस वान है तो गलत है, परियक्ता रिनातमक कभी नहीं हो सकता है, आपको कॉम नहीं हो सकता है यह बात याद रखिएगा कि पर्यक्ता कभी negative में नहीं आएगा जब भी आएगा positive आएगा और एक बात याद रखिएगा कि पर्यक्ता जो है ना P E possibility, है कि निए possibility, 0 से बड़ा और 0 के equal to हो सकता है, 0 से बड़ा भी हो सकता है, 0 के equal to भी हो सकता है, और 1 के बराबर या 1 से छोटा, लेकिन 1 से जदा कभी possibility नहीं हो सकता है, 1 से बड़ा होगा या उसके equal होगा, लेकिन 1 से कभी बड़ा नहीं हो सकता है, परेक्ता कभी भी 1 से कभि आको Q कोस्टेन बोल दे कि पर्यक्ता क्या 1 से बढ़ा हो सकता है तो नहीं हो सकता है। लेकिन जीरो से बड़ा हो सकता है और जीरो के बराबर भी हो सकता है लेकिन जीरो से छोटा नहीं हो सकता है जीरो से छोटा करेंगे तो क्या हो जागा नेगेटिव हो जागा लेकिन कभी भी पर्यक्ता जो है नेगेटिव नहीं होता है इस बात को याद रखिएगा आपका question कि क्या पुछेगा कि परेक्टा क्या निलात любим हो सकता है तो नहीं हो सकता है परेक्टा Χ्राइए टाइम होगा आख इंट एक रहा हो गया वह तक्या नहीं को हुआं कि तो एको कौनत क्या कि chit परत करने की संभावना क्या है आद डिलाबर वहावना चीस고 प्रात करने की संभावना नहीं यही बोला निकालने के लिए तो देखिए टोटल आउटकम्स पहले जोड़ लिजिए कितना ठो घंटना घंटीत हुआ है एक ठो दो ठो तिन ठो चाठो पाच्ठो छोठो चाठो आठो नोठो दोस्ठो हम बोले हैं टोटल को नीचे लिख दी च्छोगों तो च्छो लिख दिजिये उपर में और काथ दिजिये दू तिया शो आए दू पंचे दोस मने अंसर क्या हो गया थिरी बाई 5 हो गया ओप्ऺजन में दिया हुआ है थिरी बाई 5 बी नंबरਸ में समझ माया गया तो देखिए कितना आसान है यही पर बोल देता दिजिए तु दू गुना चार दू पंचे दोस हो गया दू बटा पांच यदि इस कॉस्टन में पॉट बोलता तो दू बटा पांच हो जाता तो देखिए कितना इजी है टोटल संभावित घटना कोठो लूडू जेदी खेलते हैं तो एक दू तीन चार पांच छो यहीं न कितना हो गया चो टोटल चो हो गया कितना हो गया चो अब आपको कॉस्टेन बोल देगा क्या कि चार से कॉम आने का पर्याक्ता चार से कॉम आने का पॉसिबिलिटी इंगलिस में सौटकाट मार दिये पॉसिबिलिटी चार से कॉम आने का पॉसिबिलिटी तो चार से कॉम य टो नीचे बोले थे टोटल को लिघ देंगे तो टोटल को अट हो था चोट हो और 4 से कौम बोला कोग संख्या है एगो दूगो तिन घुंगो तो पर तीन लिघ जी तिन दूगो ना छोग एगवाटा दू हो गिया कोई दिकत इसी question में बोल देगा कि 4 से ज्यादा आने का परयकता 4 से ज्यादा 4 से ज्यादा आने का परयकता तो 4 से ज्यादा कोगो संख्या है एको यहां है एको यहां है 2 UR नीचे तो total 6 से होगा तो 2 तिया 6 1 बटा 3 कोई दिकत दिकत नहीं होगा चलिए और इसी question से देखिए कितना type का बन सकता है ठीक है बोलेगा कि दो आने का परेक्ता निकलिए दो आने का possibility ठीक तो possibility तो total कितना छोगो दू इसमें कोगो है एकेगो ना है भाई तो एकेगो ना आएगा तो 1 भाई 6 हो गया कोई दिकत बलेगा 5 आने का परेक्ता ग्याद समझ मा गया इसको थोड़ा मीटा देते हैं आप डाइस से question आएगा तो आपका नहीं छुटेगा वीडियो थोड़ा बड़ा होता है लेकिन आप लोग क्या करते हैं वीडियो को स्कीप करते हैं हम छोटा-छोटा चीज को सिखाते हैं आप नहीं सिखिएगा जाके वहां प से और जो भी लड़की मेरा वीडियो देखती है कि कहीं भी निकले तो तात का साड़ी पहन के निकले कि आदमी भी देखेगा ना तो बलगा हां कि कुछ इसको नोकरी मिला है तो आप मेरा वीडियो देखिएगा ना तो आपको मालूम चलेगा कि यह हम जो कॉंटेंट पू सम संख्या आने का परियक्ता तो निच देख वोगा लेकिन संख्या कॉंटो कॉंटो एकू दू गो संख्या चार अगो संख्या और 6 संख्या तो तीन बाटा चो हो जाएगा तीन दू गोना छह एक वटा दू तो ढ dona इससे आपका जीस टाइप का कोस्टन बन सकता था, आपको हम आराम से बना दिये, चलिए, गेंद, गेंद बहुत इंपोर्टेंट है, गेंद बला, बोल दिया कि गेंद है, ठीक है, एक बेग में गेंद है, बोल दिया कि तीन गो लाल है, लाल गेंद तीन गो, लाल, नहीं, बोला तीन घंध है वाइट है माने सफेध वाइट सफेद ग्यांध को गो है बोल दिया कि पांच गो है ठीक है और निला ग्यांध है दोठो निला दोठो है है ना और बोलेगा क्या कि लालाने का परेक्ता गयत के जिए मतलब पी और आर से डिनोट कर दिया तो रेड हो गया तो टोटल गिन लिजिए तीन और पांच आठ हर्दू दौस टोटल दौस नीचे होगा तो लाल बोलता है कि बिना देखे हाथ डाला तो बोलता है कि लाला नेका पोसिबिलिटी क्या है तो भाई तीन गो ल लाला सकता है नजब लाला जाएंगा तीन गो लाला लाएगा तो तीन गोटा दोस बोलेगा कि बॉसिबिलिटि गोटा यह वाइट का तो वाइड को है नीचे तो ह anni Watch को है नीचे यह पांच गो है तो पांच गोए तो पांच गोई 19 दो नेक स्ट स्ट को देखते हैं कि बोलता है कि किसी थैले में सफेद सफेद को है तीन गोँ है लिख लिजिए निला ऐसे लिख लिजिए गा निला दूग है और लाल को है लाल पांच हो है तो टोटल कितना हो गया तो बोलता इसका क्या परेक्ता हो सकती है कि निकाली गई ग्यांद लाल रंकी नहीं है, मने लाल रंकी नहीं है, लाल नहीं है, तो लाल जो दिन नहीं है बाबू, तो परेक्ता क्या होगा, नीचे तो दस होगा ही होगा, दस लिख दिये, तो बोलता लाल नहीं होना चाहिए, तो लाल नहीं होना चाहिए तो कोगो बचा है तीन को सफेद बचा है अर्दू को निला बचा है यही दोनों मेंसे कोई निकलेगा तो तीन अर्दू 5 5 बटा 10, एक बटा 2 हो गया अपका एंसर ठीक है एक बटा 2 किसमें दिया है B number में तर B number answer बोल दिया किया कि लाल नहीं है तो लाल नहीं है तो क्या हो सकता है लाल नहीं निकला होगा तो निकला होगा सफेद या निला तो दुनों मिला के कितना है पांच को तो पांच उपर लिख दिये और टोटल तो नीचे होता है दस तो दस नीचे लिख दिये तो पांच तो गु वीडियो समझ गए होंगे और वीडियो समझ गए होंगे तो लाइक और सेर बहुत जबी पूरा हो जाए और अच्छा चाम आपको कंटेंट दे पाएं तो चलिए मिलते हैं कल इसी चैनल में